हाँ जी <clears throat> good evening. तो बहुत दिनों बाद हम यूट्यूब पर मिल रहा है। हाँ सर, एक्चुअली मैं थोड़ा सा कम आता हूँ और अब मुझे लगता है कि आपको मेरी ज़रूरत है। एग्ज़ाम नवंबर 2024 हमारा टारगेट है। अच्छा, सबसे पहले तो यार उन लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ हो जो अभी अभी सीए बने हैं। बहुत सारे बच्चों का मैसेज था, मैं रिप्लाई किया पर यूट्यूब में नहीं आ पाया, पर सीरियसली बहुत अच्छा रिजल्ट, बहुत खुशी हुई। और कहीं ना कहीं अब ध्यान से समझना, और सर जिनका नहीं निकला निकल जाएगा भाई, क्यों टेंशन ले रहे हैं, इस बार तो पक्का कर लेंगे। अब क्या स्ट्रेटजी है सर? बहुत सारे बच्चों का ये कहना था कि सर पिछला जो पेपर है, ये वीडियो स्पेशली नवंबर 2024 जिनका अटेम्प्ट है वही लोग देखें, बाकी लोग अपना समय बर्बाद ना करें। तो अब नवंबर 2024 के जो स्टूडेंट्स हैं, अब उनके साथ समस्या ये है कि उनका कहना था कि सर पेपर तो इजी आया था, हम्म, कोई डाउट नहीं है, ये तो मैंने पहले ही कहा था और आपको भी पता पेपर इजी आया था AFM का स्पेशल, ऑडिट का तो आप जानते हो। तो सर पेपर इजी आया था और जब पेपर इजी आया था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि यार हो सकता कि पेपर जो चेक होगा, लेकिन वैसा नहीं हुआ, नंबर भी अच्छे आए बच्चों के और काफ़ी बच्चे सीए बने। ठीक है, सीए बने या नहीं बने, बने तो, पर AFM में अच्छे नंबर आए और जिनके ख़राब नंबर आए हैं या फिर कुछ प्रॉब्लम रही होगी तो ठीक है अभी देख लेंगे, पर पेपर अच्छा था यार। तो अब ये लग रहा है कि यार कहीं ऐसा ना हो कि नवंबर 24 में है AFM, समझदार हो, ऐसा होगा नहीं। अगर आपके कॉन्सेप्ट्स अच्छे, आपके आपने पूरा सिलेबस कवर कर रखा है तो समस्या नहीं है। जैसे पिछले अटेम्प्ट में फॉरेक्स नहीं आया था तो अभी फिर बच्चों का सर फॉरेक्स छोड़ दे क्या? भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, आप जानो, मैं यही कहूंगा कि आप एक भी चैप्टर मत छोड़िए, ठीक है। अब अच्छी बात, सबसे अच्छी बात ये लगी कि बहुत सारे ऐसे बच्चे जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं भी ले रखा है और रिवीजन वीडियो जो मेरे अपलोड हुए उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला बच्चों को, बहुत ज़्यादा फ़ायदा। जितने मेरे पास मैसेज आए हुए हैं और कॉल आए, उन्होंने कहा सर आपके रिवीजन से सीरियसली हमको बहुत फ़ायदा मिला है और रिवीजन का अभी क्या करना है। अब बच्चों का कहना जिनका हो चुका हो चुका, अब नवंबर 2024 में हमको एग्जाम देना है, अब क्या करें रिवीजन का। अब दो तरीके, पहला, और रिवीजन से पहले सर टेस्ट का भी बता ही दो, खत्म करते ना यार, जब आप आए हो यहाँ यूट्यूब में तो आज अभी की अभी सारी बातें हो जाए, शेड्यूल बन जाए प्रॉपर वे में। इस बार टेस्ट मैं आपसे लूंगा, जुलाई में ही स्टार्ट होने वाला था, पर आप भी जानते हो आप बिजी हो ऑफिस में, और मुझे भी समझ में आता कि और ऑफिस में बिजी हो, तो जो शेड्यूल था जुलाई का उसको मैंने चेंज कर दिया कि आप थर्टी फर्स्ट जुलाई तक फ्री हो जाइए और हम अगस्त में स्टार्ट करेंगे।
जो टेस्ट हो गए वो संडे के संडे हो गए, और सर आप चेक करोगे कि चेक हो गए, चेक होकर मिलेंगे इस बार। आ, मैं चेक करूँगा या फिर मेरा स्टाफ है, क्वालिफाइड है, क्वालिफाइड सीए है, वो चेक करेंगे। मतलब आपके पेपर चेक होकर मिलेंगे और ये गारंटी कि मैं एक बार गो थ्रू जरूर करूँगा आपके पेपर। अ, सर वैसे जो रजिस्टर्ड बच्चे हैं उन लोगों के लिए आज मेरी जूम मीटिंग रखा था, पर किसी कारणवश मुझे पुणे निकलना पड़ रहा है, तो मंडे को जब आऊँगा, मैं मंडे को वापस हूँ, तो ट्यूसडे का हम जूम मीटिंग रख लेंगे और proper face to face discussion कर लेंगे कि आगे क्या होगा। अभी मैं आपको शेड्यूल डिस्कस कर रहा हूँ टेस्ट का, फिर रिवीजन की बात कर रहा हूँ, पहले टेस्ट फिर रिवीजन। तो भैया टेस्ट तो देना ही पड़ेगा, सीरियसली बता रहा हूँ, टेस्ट देना ही पड़ेगा। एकमात्र ऑप्शन है हमारा पेपर अच्छे से जाए उसके। टेस्ट का शेड्यूल ये है और सारा जो टेस्ट मैंने शेड्यूल कर रखा है वो, अ, संडे के संडे कर रखा है, तो संडे को दे सकते हो। जो चैप्टर वाइज है, चैप्टर ऐसे ही चलेंगे भाई, इसमें कोई छेड़खानी नहीं होगी। चैप्टर वाइज जो टेस्ट है वो वैसे तो जुलाई में स्टार्ट होना था, उसको मैंने चेंज कर दिया। अब आपके पास टाइम है, हम 4 अगस्त को आपको पहला टेस्ट होगा और वो होगा सिक्योरिटी वैल्यूएशन का और security analyst chapter wise. Sir ये तीन तीन घंटे का होगा? नहीं, दो दो घंटे का होगा। और पेपर का पैटर्न वैसे ही रहेगा जैसा अभी एग्जाम में आया था, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गए उसी हिसाब से, एमसीक्यूज भी थर्टी परसेंट एमसीक्यूज हो गए और सारा कुछ विथ थियरी भी रहेगा। ओके, उसके बाद बिजनेस वैल्यूएशन मैंने वन वन वीक का टाइम ले रखा है चैप्टर में, और एक वीक में फ-, अ, छह दिनों में, अ, सारा चैप्टर रिवाइज होता है यार, ठीक है। इसी तरह से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, म्यूचुअल फंड, मतलब मैंने दो दो चैप्टर करके कर रखा है और इस टेस्ट में अब चेंज नहीं होगा हंड्रेड परसेंट। सर कमिटमेंट रहेगा ना? पक्का है भाई, पक्का, इस बार पक्का है, ठीक है। पिछले बार भी कोशिश किया था, ठीक है, पर लेकिन इस बार पक्का। और जब हमारा हो जाएगा कंप्लीट, ये देख लेना आप, तो लास्ट में आपको 15 सितंबर और 22 सितंबर को फुल सिलेबस का टेस्ट हो जाएगा। मतलब हम सितंबर में फ्री हो जाएँगे टेस्ट देखकर, ठीक है सर। सर टेस्ट देने से जो देने से पहले जो वन वीक मिलेगा उसमें रिवीजन का कैसे करेंगे ये बताओ। हमसे तो नहीं हो पा रहा सर रिवीजन। दो तरीके, और सुन लो रिवीजन जरूरी है और रिवीजन वीडियो से बहुत ज्यादा मदद मिली है बच्चों को। तो रिवीजन का क्या होगा सर? रिवीजन का एक ये तरीका है कि मेरे already revision video already recorded है और यूट्यूब में है, आप उसे देख सकते हो, देख सकते हो।
ठीक है, उसमें तो ज़्यादा झंझट है ही नहीं है और मुझे अपलोड करने की ज़रूरत है ही नहीं है क्योंकि ऑलरेडी वो अपलोडेड है। तो आप उन्हीं रिवीजन वीडियो को देखिए, टेस्ट देते रहिए। एक ये ओके। दूसरा, जबकि मुझे ऐसा लग रहा है यार क्योंकि रिवीजन वीडियो से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है, तो मेरे मन में ये आया क्यों ना रिवीजन मैं आपको लाइव करवा दूं शाम के समय। एक ये ऑप्शन है, मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप जो कमेंट्स में लिखोगे, अगर रिकॉर्डेड है तो कोई बात ही नहीं है, आप रिकॉर्डेड ऑलरेडी नए रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड नहीं हो, अगर हो सकता है एक पॉसिबिलिटी बन सकती है तो मैं आपका लाइव रिवीजन करवा सकता हूं। तो अभी तक लेकिन लाइव में थोड़ा सा टाइम लगेगा। It means यार जैसे मैं पोर्टफोलियो चार घंटे में ख़त्म कर दिया था तो हो सकता है लाइव में छः घंटे। क्यों? उसकी वजह एक वजह है, एक वजह यह है कि यार आप होगे सामने, डाउट्स भी पूछोगे, यस, और एक दो बच्चे भी सामने बैठे रहेंगे। शाम को होगा, शाम को सेवन टू नाइन रखेंगे। सेवन टू नाइन ऑफिस का मुझे कोई लेना देना नहीं है भाई, नौ बजे के बाद मैं क्लास नहीं लूंगा, तो सेवन टू नाइन हो सकता है अगर आपका सजेशन रहेगा तो, नहीं तो रिकॉर्डेड तो आपके पास है ही, ठीक है। तो मुझे इस पर प्लीज सजेस्ट करना, क्या हम लाइव स्टार्ट कर दे रिवीजन? लाइव स्टार्ट का मतलब लाइव रिवीजन होगा, ओके। और उसके बाद मतलब यार एक ही दिन में सर सब पूरा रिवीजन कर लेंगे कि चैप्टर? नहीं भाई, ऐसे हो, हो ही नहीं सकता। पोर्टफोलियो का पहला चार, तीन चार पार्ट है, तो पहले दिन एक पार्ट करेंगे, दूसरे दिन, मतलब हमारे पास पूरा वन वीक का टाइम है, दो दो घंटे की क्लास लेंगे तो काफी कुछ कवर हो जाएगा। ये एक, ये एक मैं सोच रहा हूँ, जितना आपका मेरे पास मैसेज आ रहा है ना यार रिवीजन में मजा आ गया सर, मतलब जो पास हो गया वो तो अभी हो गया नहीं, देख नहीं रहे होगे वीडियो, तो ये एक हो सकता है अगर आप जो सजेस्ट करोगे, ठीक है, मुझे बताना। बाकी टेस्ट का तो फाइनल है, ठीक है, टेस्ट का मैं आपका पीडीएफ सेंड कर देता हूँ, टेस्ट होगा मैं चेक करूँगा। सर इसके लिए रजिस्ट्रेशन और कुछ पैसा वैसा देना पड़ेगा कि कुछ नहीं देना भाई? सर रिवीजन करवाओगे तो पैसा लोगे कि उसमें भी नहीं लूंगा, ठीक है, बस साथ देना अगर करवाता हूं तो आपके जैसे सज, आप मुझे सलाह देना, जो सलाह दोगे उसी के हिसाब से हम काम करेंगे। शर्त यह रहेगी कि दो चार बच्चे सामने मेरे बैठे रहेंगे तब भी वो डिसिप्लिन बनता है, ऐसे रिकॉर्डेड में डिसिप्लिन बन ही नहीं पाता। तो और आप सामने लाइव, यूट्यूब लाइव रहेगा, ठीक, ये एक ऑप्शन हो सकता है, आप मुझे सजेस्ट करना। टेस्ट का शेड्यूल ये है भाई, तैयार हो जाइए, टेस्ट, टेस्ट देना ही है किसी भी हालत में। सर किस नंबर पे हमें पीडीएफ सेंड करना पड़ेगा वो सब मैं डिटेल दे दूंगा। और जो बच्चे, जिन स्टूडेंट्स, जो मेरे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं, उनके साथ मेरी जूम मीटिंग आज होनी थी, वो आज हो नहीं पा रही, किसी कारणवश मुझे पुणे निकलना पड़ रहा है, तो मैं मंडे को वापस आता हूँ, तो मंडे इवनिंग या ट्यूसडे इवनिंग, मंडे इवनिंग ही मोस्ट प्रोबेबली मंडे इवनिंग को हम जूम मीटिंग रख लेंगे और डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि आगे प्लानिंग कैसे की जाए, ठीक है जी। Thank you so much. तो प्लीज़ सजेस्ट कीजिए कैसे करना। Thank you, bye bye, मिलते हैं मंडे को।